नमस्कार दोस्तों, Gyan Circle यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, रावण ने मरते वक्त औरतों के बारे में ये तीन खास बातें बताई थी, जिन्हें जानने के बाद आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। कौन सी हैं वो तीन बातें, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि रावण एक ऐसा शख्स था जिसने न केवल भगवान राम से दुश्मनी ली थी, बल्कि मरते मरते स्त्रियों के बारे में तीन ऐसी बातें कही थी जिनके बारे में जानने के बाद आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि रावण ने आखिर ये बातें क्यों कही थी। दोस्तों, अब पूरी दुनिया रावण को एक बुरे इंसान के रूप में याद करती है और इसी वजह से दशहरे के दिन पूरे देश में रावण का पुतला भी जलाया जाता है। लेकिन एक बात यह भी सच है कि रावण भगवान राम से भी ज्यादा ज्ञानी था, लेकिन उसने माता सीता का हरण करके खुद अपनी मौत को बुलावा दिया था। भले ही रावण ने माता सीता का हरण किया था, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि रावण की सहज शक्ति की वजह से माता सीता की मर्यादा बची रही। दोस्तों, माता सीता का हरण करने के बाद भी रावण ने कभी उनके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया। दोस्तों, यहाँ हमारा मकसद रावण को अच्छा बताना नहीं है, बल्कि हम ये कहना चाहते हैं कि इंसान की एक गलती ही उसकी पूरी जिंदगी तबाह बर्बाद कर सकती है और ऐसा ही रावण के साथ हुआ। फिलहाल हम आपको उन बातों के बारे में बताने जा रहे हैं जो रावण ने मरते मरते स्त्रियों के बारे में कही थी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं तीन बातों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहली बात दोस्तों, सबसे पहली बात जो रावण ने स्त्रियों के बारे में कही थी वो ये है कि स्त्रियां झूठी होती हैं और वो जल्द ही अपनी बातों से पलट जाती हैं, इसलिए उन पर कभी भी यकीन नहीं करना चाहिए। एक स्त्री किसी को भी अपनी बातों में उलझाकर दो लोगों को आपस में लड़ा सकती है। दूसरी बात दोस्तों, रावण ने दूसरी बात यह कही थी कि एक स्त्री के पेट में कोई भी बात हजम नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी औरत को कोई गुप्त बात पता चल जाए तो वो फौरन उस बात को अग्नि की तरह फैला देती है। इसके साथ ही रावण ने यह भी कहा था कि स्त्रियां किसी न किसी की चुगली जरूर करती हैं, फिर भले ही वो कोई भी क्यों ना हो।
तीसरी बात दोस्तों, अंत में रावण ने यह कहा था कि स्त्रियां बहुत ही स्वार्थी स्वभाव की होती हैं, यानी वो काफ़ी मतलबी होती हैं। रावण का मानना था कि स्त्रियां अपना मतलब पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकती हैं, इसलिए भूल कर भी स्त्रियों की बातों में नहीं आना चाहिए। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे Gyan Circle यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।